सद्गुरू, पराइस्त्री या पुरुष के साथ शारीरिक संबंद बनाना, जिसे व्यभीचार कहते हैं, इसके बारे में आपकी क्या राय है? इसका आध्यात्मिक स्तर पर क्या प्रभाव पढ़ता है? अगर आपके दिल में प्यार नहीं है, तो आप व्यभीचारी ही हैं, अगर आपने आशो आराम के लिए, खुद को जीवन के किसी पहलू के हवाले कर दिया है, जरूरी नहीं कि वो आदमी हो, या औरत हो, दिल में प्यार के बिना, अगर आप खुद को जीवन के किसी पहलू के हवाले कर देते हैं, तो आप एक व्यभीचारी हैं, है ना? तो क्या मैं व्यभीचार के खिलाफ हूँ? हाँ, उस माइने में हाँ, हर पहलू के साथ. लेकिन अगर आप उस बारे में बात कर रहे हैं, जिसे समाज प्यभीचार मानता है, तो ये उस व्यक्ति पर है, और जो भी काम आप करते हैं, उसका एक नतीजा होता है. लेकिन अधिकतर लोग जब नतीजे सामने आते हैं, वो उन नतीजों का सामना करने को तैयार नहीं होते हैं. लेकिन उन नतीजों का सामना किये बगएर ही, वो ऐसे हालाच चाहते हैं, जिनका वो मज़ा ले सकें. फिर कोई भी इंसान जो अपने के हुए कामों के नतीजों को खुशी-खुशी स्विकार करने को तैयार नहीं है, वो बस एक मूर्ख हैं. और मूर्ख वो होता है, जो अपने ही खिलाफ काम करता है. जो अपने ही खिलाफ काम करता है. कोई भी इंसान जो खुद को अपने खिलाफ कर लेता है, या कर लेती है, उनके बारे में हम क्या कहें? तो अपने कामों के जरीए अगर आप खुद को अपने खिलाफ कर रहे हैं क्योंकि आप बिना सोचे चीजें करते हैं आप चीजें चुनाव से नहीं कर रहे हैं आप चीजें बिना सोचें सिर्फ इसले कर रहे हैं क्योंकि आप अपने शरीर के या भावनाओं के एक पहलू के आगे जुग गए हैं तब ये निश्चित रूप से ठीक नहीं है क्योंकि आप अपने लिए तकलीफ पैदा करेंगे कोई भी चीज जो किसी इनसान के लिए तकलीफ लाती है खासकर उसके खुद के लिए क्या वो ठीक है? कोई इनसान जो खुद के लिए दुख और तकलीफ को न्यौता देता है वज़े चाहे जो भी हो उसका कोई तुक नहीं है मैं किसी चीज के खिलाफ या पक्ष में नहीं हूँ मैं चाहता हूँ कि आप समझदारी से जीएं जिसमें भी आपको सबसे ज्यादा समझदारी लगे आपको वही करना चाहिए क्या ये गलत है? क्या वो गलत है? मुद्दा ये नहीं है क्या आप अपना जीवन समझदारी से जी रहे हैं? सवाल बस यही है या क्या आप किसी चीज़ के गुलाम है और मेरी सहमती लेने की कोशिश कर रहे हैं अपनी किसी बेवकुफी के लिए नहीं मैंने न तो किसी काम के लिए मन्जूरी दी है और नहीं ना मन्जूरी दी है जब तक आप उस बारे में समझदारी से बरताव कर रहे हैं, जो आप कर रहे हैं, ना समझी भरा जीवन पाप है, है ना? अगर आप समझदारी से जीते हैं, इस तरह से कि ईश्वर भी आप पर गर्व करें, तो ठीक है. अगर आप बस जुग गए हैं, अपने शरीर के, या भावनाओं के, या मन के तरीकों के आगे, और अपने ही खिलाफ काम कर रहे हैं, तो ये समझदारी नहीं है. तो ऐसी बेवकूफी, क्या ये गलत है? मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि ये गलत है. ये बस बहुत सीमित और बेवकूफी भरा है. मैंने अपने जीवन में कभी किसी चीज़ को सही या गलत नहीं काया है. लेकिन जो भी चीज सीमित या बेवकूफी की हो, वो करने लाइक नहीं है. तो मैं कहूंगा कि व्यभिचार करने लाइक नहीं है क्या ये सही है या गलत मैं कौन होता हूं जीवन की किसी चीज के बारे में फैसला करने वाला मैं जीवन के बारे में फैसले नहीं सुनाता लेकिन ये मुर्खता पूर्ण और सीमित है कि आप अपनी खुद की तकलीफ का कारण बने किसी ऐसी चीज़ के आगे जुग जाना मूर्खता और नासमझी है जो आथ सब कुछ लगती है और कल आपको बेवकूफ जैसा महसूस कराती है उस चीज़ के आगे जुग जाना बेवकूफी होगी जो आपको आथ सब कुछ लग रही है और वही कल सुभा आपको खुद मूर्ख जैसा महसूस कराए किसी दूसरे को नहीं ये जीने का नासमझी भरा तरीका है आपको इस तरह से जीना चाहिए इतनी समझदारी से कि देवताओं को भी आपसे जलन होनी चाहिए अगर आप इतनी समझदारी दिखाते हैं तब आपके जीवन में कुछ सही या गलत नहीं है अगर आप में ये समझ नहीं है तो आपके जीवन में हर चीज गलत है